मैं I N YADAV sir आज आप लोगों के बीच में एक बहुत ही बेहतर पर्सनालिटी के साथ जुड़ रहा हूं जिसका नाम शेरशाह सूरी है। शेरशाह सूरी कहीं कहीं निश्चित रूप से कहता है कि यदि भाग्य ने मेरा साथ दिया और सौभाग्य मेरा मित्र रहा तो मैं एक दिन हिंदुस्तान से मुगलों को बाहर खदेड़ दूंगा। मैं बार बार कहता हूं, यह स्टेटमेंट उसने कब दिया है? जब वो कहीं ना कहीं बाबर की सेना में है और बाबर की सेना में रहते हुए कहता है कि यदि भाग्य ने मेरा साथ दिया और सौभाग्य मेरा मित्र रहा तो मैं एक दिन हिंदुस्तान से मुगलों को बाहर खदेड़ दूंगा। और जो उसने कहा वो करके दिखाया, ये सबसे बड़ी बात। उस बाबर को उसने चैलेंज दिया जिस बाबर ने शैबानी खां को पराजित किया, उस बाबर को चैलेंज किया जिसने कहीं कि राणा सांगा को हराया, उस बाबर को उसने चैलेंज किया जिसने इब्राहिम लोदी को पानीपत के युद्ध में चारों को निश्चित कर दिया। मैं यह कहना चाहता हूं कि यदि व्यक्ति अपने मन में बहुत कुछ ठान ले तो दुनिया के इतिहास को बदल सकता है। जिस प्रकार से शेरशाह सूरी ने कहीं ना कहीं निश्चित रूप से बाबर के सेना में रहते हुए बाबर को चुनौती दी और उसके पुत्र हुमायूं को कुलना के दिल्ली के सिंहासन से उतारकर अंततः भारत के सिंहासन पर बैठकर द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना की। मैं आप लोगों को सिर्फ यही बात कहना चाह रहा हूं कि आप लोग भी अपने मन में कहीं कहीं अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लीजिए, अपने लक्ष्य के साथ जुड़ जाइए और कहीं ना कहीं संघर्ष के मार्ग पर चलते हुए एक नए इतिहास का निर्माण करिए, क्योंकि मेरा मानना है इतिहास कुछ नहीं है संघर्ष की कहानी। राणा शिवा भगत सिंह झांसी की वीर रानी, कोई भी कायरों का इतिहास क्यों पढ़ेगा, जो लड़ नहीं सकेगा वो आगे नहीं बढ़ेगा। तो मैं इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों को कहीं ना कहीं अपने आप को रोकता हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।